सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Realme वालों ने अपने Realme GT Neo 3T के अंदर Realme UI 4.0 का C.08 का new official version rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसके अलावा इसके अंतुतु स्कोर कितना देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर ऊपर की साइड में आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Realme GT Neo 3T का मॉडल नंबर RMX double three seven one देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इन्फॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको C.08 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट के जो साइज है वो आपको फाइव जी बी देखने को मिलता है और ये आपको Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको फिफ्थ मई 2023 के साथ latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम के परफॉर्मेंस को काफी ज्यादा स्मूथ किया है। आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, जैसे ही आप स्वाइप डाउन करते हैं या ऐप ड्रावर वगैरह ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको काफी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनेमिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको और भी ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि आपको और भी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा कोई कोई यूजर को लेगिंग इशू वगैरह देखने को मिलता था तो उसको भी यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, काफी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इस अपडेट को करने के बाद मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आप डॉक वॉल्ट ऐप्स यूज करते हैं तो उसमें आप पासवर्ड वगैरह डालते हैं तो उस टाइम पर आपको फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था और ये प्रॉब्लम दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में होता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप डॉक वॉल्ट ऐप यूज करते हैं तो आपको बेटर परफॉर्मेंस और एक्सपीरियंस देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आप वीडियो कॉल करते हैं डायरेक्ट वीडियो कॉल या व्हाट्सएप वगैरह से, तो कुछ कुछ सिचुएशन में प्रॉपरली वीडियो कॉल जो है कनेक्ट नहीं होता था, कॉल ही नहीं लग पाता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ वीडियो कॉल देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर ही अगर दोस्तों आप होम स्क्रीन में जो छोटे-छोटे फोल्डर रहते हैं उसको अगर आप लार्ज साइज में करते हैं तो उस टाइम पर जो ऐप्स रहता है फोल्डर में वो डिस्प्ले नहीं होता था, प्रॉपरली शो नहीं होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोल्डर लार्ज करते हैं तो आपको प्रॉपरली ऐप्स का आइकन्स वगैरह डिस्प्ले होता है, देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर सिस्टम सिक्योरिटी में यहाँ पर दोस्तों जो गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है वो इस अपडेट के बाद फर्स्ट मई 2023 का देखने को मिलता है। पहले दोस्तों फर्स्ट अप्रैल 2023 का देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के बाद अगर आप गूगल प्ले सिस्टम को अपडेट करते हैं तो आपको फर्स्ट मई 2023 का latest Google Play system update देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैमरा के अंदर। यहाँ पर दोस्तों अगर आप कैमरा यूज करते हैं और फोटो वगैरह लेते हैं तो कैमरा से फोटो वगैरह व्यू करते हैं तो वो शो नहीं होता था, फोटो व्यू करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों आप फोटो लेते हैं और कैमरा के अंदर से ही व्यू करते हैं तो आपको प्रॉपरली व्यू और वर्किंग देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर अगर दोस्तों आप कॉल करते हैं या फिर इनकमिंग कॉल वगैरह आता है तो आपका जो कॉल वाले ऐप्स हैं उसमें कॉल लॉग जो है शो नहीं होता था। इनकमिंग कॉल और आउटगोइंग कॉल दोनों में ही आपको नंबर कॉल लॉग के अंदर शो नहीं होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से न्यू लुक देखने को मिलता है। यहाँ पर पहले आपको थीम का ऑप्शन देखने को मिलता था जो कि यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। ये दोस्तों आपको कलर ओएस 13.1 का वॉलपेपर एंड स्टाइल एपीके है, जिसको आप मैनुअली इंस्टॉल करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप से न्यू लुक पर्सनलाइजेशन या वॉलपेपर एंड स्टाइल देखने को मिल जाता है। आप भी मैनुअली इंस्टॉल करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram ग्रुप का लिंक दिया है, जहां पर आप इस ऐप्स को डाउनलोड करके अपडेट कर सकते हैं।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर अगर दोस्तों आप कैमरा यूज करते हैं फोटो वगैरह लेने के टाइम पर लो प्रोबेबिलिटी में आपको कैमरा फ्लैशबैक का प्रॉब्लम होता था, ऑटोमेटिक कैमरा जो है एग्जिट हो जाता था, जिसकी वजह से फोटो लेने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप कैमरा यूज करते हैं, फोटो वगैरह क्लिक करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ फोटो क्लिक और कैमरा यूज करने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्टकिंग इश्यूज का। यहाँ पर दोस्तों अगर आप फोन यूज करते हैं तो उस टाइम पर स्क्रीन फ्लिकरिंग, स्टकिंग प्रॉब्लम वगैरह देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप मोबाइल यूज करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। जो फ्लिकरिंग इशू, स्टकिंग इशू देखने को मिलता था उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों ऐप्स के अंदर। अगर दोस्तों आप YouTube apps use करते हैं, उसमें आप वीडियो प्ले करते हैं तो उस टाइम पर आपको साउंड सुनाई नहीं देता था। ये प्रॉब्लम दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में होता था। अगर आप वीडियो म्यूजिक वगैरह प्ले करते हैं तो आपको उसका साउंड सुनाई नहीं देता था। तो इस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ वीडियो वगैरह प्ले करते हैं तो आपको ऑडियो सुनाई देता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में। यहाँ पर ऊपर के साइड में दोस्तों आपको notification and status bar show करता है। वहां पर जो छोटे-छोटे आइकन्स, नेटवर्क वगैरह का स्पीड वगैरह या फिर नोटिफिकेशन वगैरह आता है, उसका आइकन शो नहीं करता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better status bar and notification देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो मोबाइल नेटवर्क का कनेक्शन है उसके परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी को और भी इम्प्रूव किया है, जिससे कि आपको और भी बेटर स्टेबल मोबाइल नेटवर्क देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तों आपको न्यू जेन मोड ऐप्स देखने को मिलता है, जिसमें आपको दो मोड देखने को मिलता है, एक डीप जेन मोड, एक लाइट जेन मोड। साथ ही दोस्तों यहाँ पर डैशबोर्ड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ पर जेन मोड का न्यू वर्जन देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आपको और भी बेटर लुक के साथ जेन मोड देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर स्पेशल फीचर्स में। यहाँ पर दोस्तों स्पेशल फीचर्स में सबसे नीचे में सिंपल मोड देखने को मिलता है, जिसको यहाँ पर और भी बेटर इम्प्रूव और ऑप्टिमाइज किया है। यहाँ पर दोस्तों आपको न्यू विजिट्स के साथ ट्यूटोरियल्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं easier to see, higher volume, simple setting. आप इसके थ्रू आप कैसे सिंपल मोड को यूज करना है आप यहाँ से सीख सकते हैं, देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सिंपल मोड का ऑप्टिमाइज और इम्प्रूव वर्जन देखने को मिल जाता है।
बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके अंतुतु स्कोर की, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने C.08 के अपडेट से पहले इसका अंतुतु स्कोर चेक किया था, जहां पर इसका स्कोर देखेंगे तो आपको 7 लाख के आसपास देखने को मिलता है। साथ ही इसका CPU, GPU, memory UX का स्कोर भी आप देख सकते हैं, आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों मैंने C.08 update किया और उसके बाद मैंने फिर से प्रैक्टिकली टेस्ट किया, जहां पर इसका स्कोर देखेंगे तो आपको 7,49,000 के आसपास देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा देखने को मिलता है दोस्तों। साथ ही इसका CPU, GPU, memory UX का स्कोर भी आप देख सकते हैं, वो भी यहाँ पर ज्यादा देखने को मिलता है। और मेरा जो डिवाइस है वो eight G B one twenty eight G B वाला है। हो सकता है दोस्तों आपको अलग अंतुतु स्कोर देखने को मिले, जो कि डिवाइस के वेरिएंट के हिसाब से अलग देखने को मिल सकता है। बात की जाए यहाँ पर बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो बैटरी परफॉर्मेंस है इस अपडेट के बाद काफी ज्यादा बेटर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों किसी किसी यूजर को काफी बुरा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, काफी ज्यादा बैटरी ड्रेन हो रहा है और किसी किसी यूजर को काफी बेटर बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। लेकिन कुछ कुछ यूजर को यहाँ पर काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। बाकी जो ओवरऑल बैटरी का परफॉर्मेंस है वो काफी सारे यूजर को बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको चार्जिंग स्पीड जो है काफी स्लो देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर गर्मी का सीजन चल रहा है, तो अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको जो हीटिंग इशू है थोड़ा ज्यादा देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इसके गेम परफॉर्मेंस की, यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो आपको बेटर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा फ्रेम ड्रॉप इशू और लेगिंग इशू देखने को मिलता है। बाकी जो ओवरऑल गेम का परफॉर्मेंस है यहाँ पर काफी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।